दोस्तो मारूती ने ओल्टो केटेन की C&G मौडल को इंडियान मार्केट में लॉंच कर दिया है जो की है BXI और इसको हम लोग मारूती की ही दूसरी गारी जो की है S-Preso इसके BXI C&G मौडल के साथ कॉमपेर करेंगे और देखेंगे मारूती ओल्टो केटेन C&G सबसे भेल फर मनी है या फिर S-Preso C&G सबसे भेल फर मनी है आईए स्टार्ट करते है सबसे पहले हम लोग प्राइस से सुर्वात करेंगे तो ओल्टो केटेन BXI C&G की एकसरम कॉस्ट रहेगी 5.95 लाग रुपे S-Preso BXI C&G की एकसरम कॉस्ट रहेगी 6.10 लाग रुपे मतलब 15,000 रुपे ओल्टो केटेन BXI C&G सबसे पड़ेगी S-Preso BXI C&G के मुकाबले तो प्राइस डिफारेंस की अगर बात करें तो कोई बहुत ज्यादा आपको डिफारेंस देखने में नहीं मिलता सिर्फ मामुली साब 15,000 रुपे का ही डिफारेंस देखने में मिलता है इंजिन पारफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों ही गार्यों में आपको एक ही इंजिन का इस्तमेल मिलेगा जो की है वान लिटर थ्री सिलिंडर डुएल जेट डुएल वीविटी पेट्रोल इंजिन जो सिए एंजिन में प्रोडूस करता है 56 बीएच्पी और 82 अनेम टॉर्क दोनों ही गार्यों में आपको सिएंजिन में फाइप स्पीर मैनॉल अनली ट्रांसमेशन मिलेगा एंटी का सापोर्ट नहीं मिलता मालेज की बात करें तो अल्टो के टेन में अफिसली क्लेम करा जाता है 33.85 किलोमेटर पर किजी का मालेज जबकि एस पेसो में 32.73 किलोमेटर पर किजी का मालेज क्लेम करा जाता है मतलब almost 34 km का mileage आपको Alto में जबकि एस प्रेसों में आपको almost 33 km पर कीजी का mileage क्लेम करा जाता है सेंजी में Diamond Sense की बात करें तो Alto K10 length wise 35 mm छोटी है birth wise 30 mm छोटी है height wise 47 mm कम है wheelbase equal है ground clearance में 20 mm कम है tire size में 1 इंच छोटी है तो Diamond Sense को अगर compare करें तो आप देखी सकते हो Espresso Alto K10 के मुकाबले size में थोड़ी बड़ी है लेकिन इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है कि Alto K10 के मुकाबले आपको Espresso में भर भर के pace मिलेगी हाँ थोड़ी बहुत extra pace आपको Espresso में मिलेगी Alto K10 के मुकाबले और 1 इंच बड़ी टायर और 180 mm का ground clearance भी मिलेगी जो काफी practical है तो ground clearance को अगर compare करें तो इस point से आप Espresso के तरब जा सकते हो Espresso में आपको काफी practical ground clearance मिल जाती है और 1 इंच बड़ी टायर भी तो Dimensions को अगर compare करें तो Espresso आगे निकल जाती है तो overall अभी हम लोगों ने जो जो point को compare किया है उसमें आपको कोई बहुत ज्यादा major difference नहीं मिलता सिर्फ dimensions को छोड़ कर comfort feature की बात करें तो दोनों ही गारियों में आपको मिले बाला है front doors, power windows, manual AC with heater, power steering, 2-din music with front door speaker और internally adjustable work frame अगर सिर्फ Espresso में मिले बाली feature की बात करें तो Espresso में आपको एक feature extra मिलेगा जो कि है remote keyless entry जो कि आपको ultra K10 के VXM model में नहीं मिलता तो feature को अगर compare करें तो Espresso का जो ये remote keyless entry feature है ये काफी useful feature है ये daily आप use करोगे तो feature के हिसाब से हम लोग Espresso को ही आगे रखेंगे क्योंकि remote keyless entry आपको Espresso में मिल जाती है लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप ultra K10 में remote की नहीं लगा सकते आप company fitted showroom से ही लगबा सकते हूँ उसमें कोई problem नहीं है लेकिन अगर stock car की बात करें तो यहाँ पर Espresso आगे निकल जाती है safety feature की बात करें तो दोनों ही गारों में आपको मिले बाला है rear parking sensor, dual airbags, ABS with DVD, child lock rear doors, seatable pretense with load limiter तो ये सारे feature आपको दोनों ही गारों में मिले बाला है इसमें कोई भी भेदभव नहीं है तो आप conclusion की बात करें तो आप लोगों ने देखी लिया है कोई बहुत ज़्यादा major फर्क आपको दोनों ही गारों में देखने में नहीं मिलता लेकिन अगर बात करें dimensions की या फिर बात करें comfort feature की तो यहाँ पर आपको एक दो फर्क मिल जाता है जो एस प्रेसो को इजिली winner बना देता है अल्टो K10 के मुकाबले जैसी के आपको remote class entry company fitted मिल जाता है एस प्रेसो BXI model में उसके साथ साथ आपको 180 mm की practical ground clearance मिल जाता है आपको tire size भी एक इंज बड़ी मिल जाती है थोड़ी बहुत ही सही लेकिन आपको एस प्रेसो में केविन पेस ज्यादा मिल जाती है तो इनी point के मदद से एस प्रेसो इजिली इस comparison video का winner बन जाता है लेकिन अगर आपको auto brand से प्यार हो तो आप auto K10 BXI के तरब भी जा सकते हो कोई भी आपका flop decision नहीं रहेगा लेकिन इस comparison video का winner सिर्फ एस प्रेसो BXI CNG ही होगी तो दोस्तो ये था आज का video I hope आपको video पसंद आई होगी तो video को like करना चैनल को subscribe करना मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में बाई बाई